Hey guys welcome back to my channel. So आज के वीडियो में आपको सिखाने वाली हूँ, अगर आप beginners हो आपको मेकअप करना बिल्कुल भी नहीं आता है, साथ ही में आपकी ड्राई स्किन है तो आपका फाउंडेशन जो है अगर क्रैकी हो जाता है, बेस अच्छे से नहीं होता है, तो वो सब कुछ आज के वीडियो में Step By Step बताने वाली हूँ। और विंटर में तो हर किसी की स्किन ड्राई हो जाती है, तो इवन विंटर में आपके घर में वेडिंग्स है तो भी आप देख सकते हो, आप beginners हो, आपको मेकअप का कुछ भी नहीं आता है, लाइक कि मेकअप का एम भी नहीं पता है, तो ये वाला वीडियो आप पूरा देखिएगा ताकि आपको जो है वो अच्छे से पता चल जाएगा Step By Step. बहुत इजी लुक किया है और ड्राई स्किन वालों के लिए भी सारी प्रोडक्ट मैंने यूज़ की है, तो साथ में टिप्स एंड ट्रिक और कौन सी प्रोडक्ट यूज़ करनी चाहिए अगर ऑयली स्किन है और कौन सी प्रोडक्ट यूज़ करनी चाहिए अगर ड्राई स्किन है, सब कुछ बताते जाऊंगी, तो वीडियो में एंड तक बने रहेगा। सो लेट्स गेट स्टार्टेड. सबसे पहले हम यहाँ पे यूज़ करेंगे टोनर। आप कोई भी टोनर यूज़ कर सकते हो, रोज़ वाटर को भी आप एज अ टोनर यूज़ कर सकते हो। ऑयली स्किन है या ड्राई स्किन है, ऑलवेज़ आपका अगर बेस अच्छा नहीं होता है तो आपको अपनी स्किन को अच्छे से प्रिपेयर करना पड़ता है। तो उसके लिए सबसे पहले यहाँ पे मैंने टोनर अप्लाई किया है पिलग्रिम का। उसके बाद स्किन सीक्रेट का जो है वो मॉइस्चराइज़र अप्लाई कर रही हूँ। आपकी ऑयली स्किन है तो भी आप मॉइस्चराइज़र अप्लाई कीजिए, जेल बेस कीजिए, और आपकी ड्राई स्किन है तो आप ऐसा क्रीम बेस मॉइस्चराइज़र अप्लाई कीजिए। लेकिन मॉइस्चर मॉइस्चराइज़र जो होता है वो मेकअप से पहले आपकी स्किन को प्रिपेयर करने के लिए मस्ट है वो होता है, तो डेफिनेटली आपको यूज़ करना ही करना है। तो इसको अच्छे से सेट होने दीजिए, दो से तीन मिनट के बाद आपको यूज़ करना है फेस ऑयल। यहाँ पे मैं प्लम का फेस ऑयल यूज़ कर रही हूँ। आपकी ऑयली स्किन है तो आप इसको स्किप कीजिएगा, आपकी ड्राई स्किन है तो आपको ये यूज़ करना ही करना है। आप पहले लगा लो या फिर फाउंडेशन में मिक्स करके लगाओ, लेकिन आपको यूज़ करना ही करना है। मेरी स्किन टाइप भी बता देती हूँ, मेरी स्किन टाइप ड्राई है प्लस सेंसिटिव है। तो अच्छे से मसाज कीजिए, दो से पाँच मिनट तक आपकी स्किन में अच्छे से ये जो है वो एब्जॉर्ब हो जाना चाहिए। कोई भी ऑयल आप यूज़ कर सकते हो। उसके बाद यहाँ पे मैं फिटमी का प्राइमर यूज़ कर रही हूँ। ये जो है वो ड्यूई प्राइमर है, यानी कि ड्राई स्किन वालों के लिए है। अगर आप वीडियो देख रहे हो और आपकी ऑयली स्किन है तो इसमें दूसरा आता है मैट करके प्राइमर आता है फिटमी का, वो यूज़ कीजिए। और आपकी ड्राई स्किन है तो आप जो है वो ये वाला ड्यूई वाला यूज़ कीजिए। नॉर्मल स्किन है तो आप कोई भी यूज़ कर सकते हो प्रोडक्ट। तो इसको अच्छे से लगा देना है ताकि ओपन पोर्स की प्रॉब्लम ना आए। Then foundation यहाँ पे यूज़ कर रही हूँ लोरियल का, जिसमें मेरा शेड है 150 बेज। मेरी स्किन टोन जो है वो फेयर है, ड्राई स्किन है और अंडर टोन मेरी जो है वो वार्म है। वो सब कुछ आपको ध्यान रखना है। आप जब भी कोई भी न्यू प्रोडक्ट बाय करते हो या कोई भी मेकअप लुक करते हो या कोई भी मेकअप अपने लिए बाय करते हो कि जो भी है कि आपके ऊपर अगर कोई लुक क्रिएट करते हो तो, तो ही आपका जो लुक है वो खिल के आ पाएगा। तो इसको एक वेट ब्लेंडर की मदद से जो है अच्छे से ब्लेंड कर रही हूँ मैं पूरी फेस पे, और इसका मैंने एक कोट ही लगाया है।
क्योंकि हमें जो है वो नेचुरल ग्लो चाहिए, ड्यूई वाला ग्लो चाहिए, विंटर है तो। उसके बाद यहाँ पे मेबलिन का एज रिवाइंड कंसीलर यूज़ कर रही हूँ। ये ऑयली स्किन ड्राई स्किन दोनों यूज़ कर सकती है, क्योंकि मेरी ड्राई है तो भी अच्छे से ब्लेंड हो जाता है। और ये मीडियम कवरेज देता है, लेकिन बहुत अच्छा है। beginners हो, आपको ब्लेंडिंग नहीं आती इतनी अच्छे से, तो आप इस टाइप की प्रोडक्ट यूज़ कीजिए जो आसानी से जो है वो ब्लेंड हो जाए। तो यहाँ ब्लेंडर की हेल्प से आप ब्लेंड कर सकते हो, या कोई कंसीलर ब्रश लीजिए और उसकी हेल्प से आप जो है इसको ब्लेंड कर लीजिए। मैं ज़्यादातर ब्रश यूज़ करती हूँ और आज मैंने ब्लेंडर लिया है, अदरवाइज़ तो मैं ज़्यादातर जो है वो ब्रश ही प्रीफर करती हूँ, बहुत ईजीली हो जाता है। उसका रीज़न ये है कि आइज़ के इनर कॉर्नर पे जो है ना, जहाँ पे ब्लेंडर नहीं जा पाता है वहाँ पे फिर ब्लेंडिंग रह जाती है या अच्छे से हो नहीं पाती। तो अगर परफेक्ट आइज़ की साइज़ का ही अगर कंसीलर ब्रश होता है तो अच्छे से सारी जगह पे कंसील हो जाता है। उसके बाद यहाँ पे मैं पीएसी का ब्रो पोमेड यूज़ कर रही हूँ। बहुत सारे लोगों को कन्फ्यूज़न होता है कि आईब्रो पेंसिल यूज़ करनी चाहिए या आईब्रो जेल, इसको हम आईब्रो पोमेड बोलते हैं, तो ये यूज़ करना चाहिए या क्या यूज़ करना चाहिए। तो मैं सजेस्ट करूँगी अगर आप कोई अच्छा सा हैवी सा लुक कर रहे हो तो डेफिनेटली ब्रो पोमेड यूज़ कीजिए, तो ही अच्छा लुक आता है। पेंसिल से या मस्करा से बहुत लाइट दिखता है, फ़ोटो वीडियो में तो बिल्कुल भी दिखता ही नहीं है। उसके बाद ये warm brown sorry warm brown वाला शेड मैं as a transition shade apply कर रही हूँ। ये शुगर की आई शेडो सॉरी शुगर की नहीं, निकागे की आई शेडो पैलेट है, शुगर स्पाइस I think इसका नाम है। बहुत अमेजिंग है, आंख बंद करके आप ले सकते हो, इतनी अच्छी है। पंद्रह सौ इसकी ओरिजिनल प्राइस है, बट डिस्काउंट के बाद ज़्यादातर बारह महीने पचास टका मतलब कि फिफ्टी परसेंट ऑफ चलता ही है, तो आपको साढ़े सात सौ में मिल जाएगा। फिर ये गोल्डन वाला शेड लिया, इसमें आपको शिमर मिल जाते हैं और ग्लिटर मिल जाते हैं, मैट मिल जाते हैं, सारे के सारे जो है बहुत पिगमेंटेड है, बहुत अच्छी पैलेट है। जब भी आप कोई भी I look करते हो ना तो आपका I look बहुत अच्छे से होगा। तो मैंने सिर्फ एक ब्राउन सा शेड लिया जिसको मैंने क्रीज लाइन पे लगाया और एज अ ट्रांजिशन शेड लगाया, और उसके बाद जो है पूरी आईलिड पे एक गोल्डन शेड लेके लगा दिया है। जब भी हम कोई भी आउटफिट पहनते हैं वेडिंग्स में जाने के लिए तो हमारे आउटफिट में गोल्डन होता ही होता है, चाहे गोल्डन वर्क हो, गोल्डन ज्वेलरी हो, तो उसके साथ आई मेकअप अच्छे से मैच हो जाता है। उसके बाद यहाँ पे पीएसी का मैंने ग्लिटर ग्लू लिया है जिसको मैं आई बॉल पे लगा रही हूँ, यानी कि आईज़ के मिडल एरिया पे मैं लगा रही हूँ। फिंगर की हेल्प से उसको डैप डैप करके लगा देना। फिर ये ही वाली पैलेट में ये गोल्डन वाला ग्लिटर था, वो प्रेस ग्लिटर है वैसे, लेकिन अगर आपको अच्छा पिगमेंटेशन चाहिए और फॉल आउट ना हो तो आप पहले ग्लू यूज़ कीजिए और उसके बाद ग्लिटर लगाइए तो बहुत अच्छा लुक आएगा। कैमरे में इतना नहीं दिख रहा था लेकिन रियल में बहुत अच्छा लुक लग रहा था। फिर यहाँ पे मैं एन वाई एक्स की पेन आईलाइनर यूज़ कर रही हूँ। आप beginners हो तो पेन आईलाइनर से स्टार्ट कीजिए, ज़्यादा अच्छा रहता है, बिल्कुल भी मैस नहीं होगा, बिल्कुल भी ऊपर नीचे नहीं होगा।
और इवन आपका हाथ भी हिलता है या कुछ भी आपको होता है ऐसा तो भी आप आराम से इससे क्रिएट कर लोगे। पेन आईलाइनर बहुत ब्रांड की आती है, लेकिन मैंने हर टाइप की यूज़ कर ली। एन वाई एक्स की जो मैं अभी यूज़ कर रही हूँ, इससे अच्छी मुझे अब तक एक भी मिली नहीं है। बहुत स्मूथली चलती है। पेन आईलाइनर में प्रॉब्लम ये आती है कि बार बार अटक जाती है, जैसे पेन अटक जाती है ना, वैसे ही अटक जाती है, लेकिन इसमें ये प्रॉब्लम नहीं आती है। थोड़ी कॉस्टली है, लेकिन पैसों के अकॉर्डिंग वर्थ it है तो आप एन वाई एक्स की अगर कोई अच्छी पेन आईलाइनर देख रहे हैं तो उसके साथ जा सकते हो। उसके बाद यहाँ पे मैं हुडा ब्यूटी के मस्कारा यूज़ कर रही हूँ। ये वाटर प्रूफ है, लॉन्ग लास्टिंग है, जेट ब्लैक है, कोई स्पॉन्सर वीडियो नहीं है, सारी की सारी प्रोडक्ट खुद के पैसों की है। और ये सारे प्रोडक्ट बहुत लंबे टाइम से यूज़ कर रही हूँ, उसके बाद बता रही हूँ कि कौन सी प्रोडक्ट कैसी है और लेनी चाहिए या नहीं लेनी चाहिए। तो इसमें दो साइड मिलता है, एक साइड कर्ल्स और एक साइड वॉल्यूम, तो आपका दो काम हो जाएगा और बहुत अच्छे है एक्चुअली में। एक बार डेफिनेटली ट्राई कीजिएगा अगर आप अफोर्ड कर पाते हो तो। और उसके बाद थोड़ा सा जो फॉल आउट हुआ है या लगता है कि आइज़ के नीचे अभी भी कंसीलर की ज़रूरत है या क्रीज लाइन वगैरह दिखती है तो उसको इस तरह से अच्छे से ब्लेंड कर लेना है। और यहाँ पे मैंने कोई लूज़ पाउडर या कुछ भी जो है वो यूज़ नहीं किया है। ड्राई स्किन है तो नहीं करना है, विंटर में भी नहीं करना है, और ओनली ऑयली स्किन है तो ही आप जो है वो पाउडर यूज़ कीजिए। सिर्फ आइज़ के नीचे सेट करने के लिए आप ड्राई स्किन है तो लूज़ पाउडर या कॉम्पैक्ट पाउडर यूज़ कर सकते हो, अदरवाइज़ और पूरे फेस पे ज़रूरत नहीं होती है क्योंकि ऑलरेडी स्किन जो है वो ड्राई होती है। फिर ये डार्क ब्राउन शेड लेके मैं आइज़ के लोअर लेस लाइन पे लगा रही हूँ दोनों साइड। आइज़ के आउटर कॉर्नर से मिडल तक ही मैंने उसको ले गई हूँ। और उसके बाद मैं शुगर की काजल यूज़ कर रही हूँ यहाँ पे। ये ब्लैक कलर की है, रोल ऑन काजल है। वैसे sugar one brand makeup tutorial भी आ गया है तो उसे भी आप चेकआउट कर सकते हो। और वही गोल्डन वाला शेड लेके मैं आईब्रोज़ को हाईलाइट कर लूँगी और आइज़ के जो इनर कॉर्नर है उसे भी हाईलाइट कर लूँगी। और ऑफ कैमरा ही मैंने जो है वो फॉल्स आईलैशेस जो है वो पीएससी के I think one zero one या वन डबल ज़ीरो के जो सिल्क आईलैशेस आते हैं वो लगा लिए थे। के ब्यूटी का कॉन्टोर स्टिक यूज़ कर रही हूँ, ये वाला भी बहुत अच्छा है। जनरली ड्राई स्किन में क्या होता है कि आपको जो है सारी product liquid base, cream cream base जो आती है वो यूज़ करनी पड़ती है। पाउडर बेस या इस टाइप की करते हो तो इतनी आसानी से स्किन पे अच्छे से वर्क नहीं करता, ब्लेंड भी नहीं होता है। लेकिन ये वाला जो स्टिक है ना कॉन्टोर स्टिक, वो बहुत अच्छे से क्रीमी बटरी टेक्सचर है तो अच्छे से ब्लेंड हो जाता है। के ब्यूटी की ऑल ओवर सारी प्रोडक्ट मुझे बहुत अच्छी लगी है। मैंने K beauty one brand makeup tutorial भी किया है तो आप चेकआउट कर सकते हो यही वाली चैनल पे। और उसकी प्रोडक्ट सारी जो है वो मीडियम रेंज की होती है, ना ही इतनी सस्ती होती है ना ही इतनी बहुत ही महँगी होती है। मीडियम रेंज बोल सकते हो, उसकी प्राइस की बात कर रही हूँ मैं। लेकिन सारी की सारी प्रोडक्ट बहुत अच्छी होती है। मैंने जितनी भी यूज़ की है, मेरे पास लिपस्टिक है, कॉन्टोर स्टिक है, blush, highlighter, eye shadow palette और फाउंडेशन सब कुछ है, तो मैंने सब कुछ यूज़ किया है। काजल वगैरह तो रोज़ करती हूँ यूज़, तो इसलिए बता सकती हूँ आपको।
तो सभी जगह पे मैंने कॉन्टोरिंग कर दी है। कॉन्टोरिंग करना ज़रूरी है। उसके ऊपर मैं कर रही हूँ होला ब्राउन्ज़र मतलब सबसे पहले कॉन्टोरिंग की और उसके ऊपर मैं ब्राउन्ज़र यूज़ कर रही हूँ ताकि हमारा फेस जो है अच्छे से दिखे शार्प और फेस के जो फीचर्स है अच्छे से उभर के आए, ताकि फ्लैट ना दिखे पूरा का पूरा जो फेस है हमारा वो। जिनका गाल मोटे हैं या जिनके जो नोज़ या फिर डबल चिन है तो उसको सबको हाइड तो कर ही सकते हो और फेस के फीचर्स जो है वो अच्छे से निखर के आते हैं कॉन्टोरिंग की वजह से। उसके बाद ओ टू ओ का लिक्विड ब्लश यूज़ कर रही हूँ, कोरल वाला शेड है। ड्राई स्किन है तो आपको डेफिनेटली लिक्विड के साथ ही जाना है, लेकिन ये बहुत ज़्यादा पिगमेंटेड है, सिर्फ एक पंप ही लिया था तो आप देख सकते हो कितना ज़्यादा एक पंप में ही निकलता है। उसके बाद यही गीला वाला जो ब्यूटी ब्लेंडर है उसकी हेल्प से लगाऊंगी, क्योंकि ये बहुत ज़्यादा पिगमेंटेड तो है ही, तो बहुत ज़्यादा लग जाएगा तो उसको सेट करने में बहुत टाइम लगेगा, तो हमें ऐसा नहीं करना है। पहले धीरे धीरे करके धीरे वो कम कम प्रोडक्ट ही लगानी है और लगे कि कम है तो फिर दूसरी बार लगा के ज़्यादा लगानी है, मतलब धीरे धीरे करके बिल्डअप करना है। पहले से बहुत ज़्यादा लगा दोगे तो उससे निकालना बहुत टफ हो जाएगा, स्पेशली अगर beginners हो तो आप घबरा ही जाओगे कि यार पूरा फेस जो है जॉकर जैसा हो गया, कैसे अब क्या करें, पूरा फेस आपको पानी से वॉश करने जाना पड़ेगा। ऐसी नौबत नहीं लानी है, तो धीरे धीरे करके ही आपको स्टार्ट करना है, थोड़ा थोड़ा करके ही आपको लगाते जाना है। उसके बाद लोरियल का हाईलाइटनर मैं यूज़ कर रही हूँ हाई पॉइंट्स को हाईलाइट करने के लिए। चीक है, नोज़ ब्रीज है और फोरहेड है, चीन है, सभी जगह पे और लगा देना है जहाँ जहाँ पे हमें हाईलाइट करना है वहाँ वहाँ पे। ये वाला हाईलाइटनर जो है वो मैंने फ़र्स्ट टाइम यूज़ किया। ज़्यादातर मैं मेबलिन का स्ट्रॉबेरी और मेबलिन का सॉरी और मास्टर स्ट्रोक वाला यूज़ करती हूँ। शुगर का मैंने यूज़ किया है, वेट एंड वाइल्ड का यूज़ किया है, लोरियल का मैंने फ़र्स्ट टाइम यूज़ किया है। अच्छा है, आप देख सकते हो वेट एंड वाइल्ड की लिक्विड लिपस्टिक है, गिव मी मोका वाला शेड है, न्यूड ब्राउन बोल सकते हैं या ब्राउन बोल सकते हैं, बहुत अच्छी वाली लिपस्टिक है। 500 अराउंड उसकी ओरिजिनल प्राइस है, लेकिन आफ्टर डिस्काउंट ये आपको 300 समथिंग में मिल जाती है। इतनी लाइट वेट पता नहीं चलता कि आपने लिप्स पे लगाया, हैवी हैवी फील नहीं होता है, ना ही लिप्स को ड्राई करती है और अफोर्डेबल है। अमेज़ोन पे, नायका पे, सभी जगह पे अवेलेबल होगी, तो आप कहीं से भी ले सकते हो। शेड्स बहुत अच्छा है। उसके बाद मैक का प्रेप मी प्लस प्राइमर जो आता है उससे मैं अपने फेस को अच्छे से सेट कर लूँगी। ये प्राइमर की तरह भी यूज़ कर सकते हो और मेकअप सेटिंग स्प्रे की तरह भी यूज़ कर सकते हो। इसको पाँच मिनट तक ड्राई होने देना है, अच्छे से सेट होने देना है ताकि आपका मेकअप जो है वो लॉन्ग लास्टिंग रहे। और ये वाला जो है हमारा फाइनल लुक है। मैंने मांग टीका और इयरिंग्स पहनी है, वो मीशो की है, उसका वीडियो कब का आ गया है। कुर्ती जो पहनी है वो भी I think Meesho की है, उसका भी वीडियो मेरी online shopping review with Kinjal वाली चैनल पे कब का आ गया है। तो आप आउटफिट ज्वेलरी के रिव्यू वीडियोस देखना चाहते हो तो वहाँ पे देख सकते हो, मेकअप के और व्लॉग वगैरह देखना चाहते हो तो ये वाई ये वाली चैनल पे देख सकते हो। ये वाला लुक कैसा लगा बताइएगा। सारे डाउट्स मैंने क्लियर कर दिए हैं, कवर कर दिए आपके जो भी डाउट्स थे। फिर भी कोई भी क्वेरी है तो नीचे कमेंट करके बता सकते हो आप। आज के वीडियो में यही था गाइज़, अब हम मिलेंगे अगले वीडियो में। Till then bye bye and take care all.